मंगल दोश पहुत से लोग मंगल दोश के भैस से ग्रसित हैं इस कारण बीवाह संबंधी कई मुश्किले भी आती हैं लेकिन वो उपाय जो आप आज जानेंगे उसे करके आपकी मुश्किलें दूर हो सकती हैं मंगल जो है वो बगवान शंकर का पुत्र भी कहा जाता है और हनुमान जी मारा स्वयम रुद्रावतार है तो इसलिए भी मंगल के दोश के हनुमान जी की पूजा द्रहम चेरे का पालन करना चाहिए पवित्रता को धारन करना चाहिए मन करम बचन से हनुमान जी पे विश्व मंगलवार के दिन व्रत रखें हनुमान चालीशा का पाठ करने से मंगल दोश सान्त हो जाता है अगर पुरुष की कुंडली में मंगल दोश है तो सिंदूर से हनुमान जी की पूजा करें अगर महिला की कुंडिली में मंगल दोश है तो हनुवान जी को मंगलवार को लाल फूल चड़ाएं कर्ज से मुक्ति दिलाएंगे बजरंग बली मंगलवार का दिन हनुवान जी का दिन माना जाता है ये दिन कर्ज से मुक्ति के लिए सबसे उत्तम दिन है अगर किसी कारणवश आप कर्ज में डूब गए हैं या कर्ज से परिशान हैं तो हनुमान भक्ती से कर्ज से छुटकारा पा सकते हैं कर्ज से मुक्त होना आसान नहीं लेकिन कठिन भी नहीं है मंगलवार को हनुमान चालीसा का पाठ करें हनुमान मंदिर में नारियल रखना अच्छा माना जाता है मंगलवार को मसूर की दाल गेहूं का दान करें इन सब में आपको एक बात का खास ध्यान रखना चाहिए कि जब भी आप बजरंग बली की उपास न करें पहले राम नाम का जाप जरूर करें क्योंकि भगवान स्री राम का नाम जाप करने वाले की ही सदे उरक्षा करते हैं इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब आहरता नो यॉर फेट भक्तों को मिलेगा मंचाहा वर्दान कल्यूग में हनुमान ही सबसे सिद्ध देव हैं उनकी किरपा अगर मिल जाए तो जीवन के शभी कष्ट दूर हो सकते हैं और हनुमान जी को प्रसंद करने का सबसे उत्तम उपाय हैं सिंदूर का प्रयोग कहा जाता है हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करके कर्ज मर्ज और दुर घटना से भी बचा जा सकता है तो आये समस्ते हैं सिंदूर के प्रयोग का नियम हनुमान जी को प्रसंद करने के लिए मंगलवार को सिंदूर अर्पित करना चाहिए अगर मंगल बाधा दे रहा हो या कोई विशेश संकट हो तो हनुमान जी को चमेली का तेल और सिंदूर अर्पित करना चाहिए पुर्ष हनुमान जी को सिंदूर अर्पित कर सकते हैं और लेपन भी कर सकते हैं लेकिन महिलाओं को सिंदूर अर्पित नहीं करना चाहिए बजरंगबली के भक्त उन्हें अलग-अलग उपायों से प्रसंद करने का प्रयाश करते रहते हैं। उपाय आप जो भी सच्चे मन से करेंगे हनुमान जी के दर्शन और पुजा अराधना करने के बाद जो भी काम आप करेंगे। बजरंग बली की किरपा से वो काम बिना किसी रुकावट के सफल हो जाएगा फिर चाहें श्रनी दोस्त से बाधा हो रही हो या फिर किसी ग्रह का प्रकोप हो महाबली महनुमान के आशिरवाद से हर तरह की बाधा दूर हो जाएगी आश्रो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए आश्रो तक आप और चिटकी में जड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से